दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर Technical Office में। जी हाँ फ्रेंड, क्या आप हैप्पी holi ka photo बनाना चाहते हैं? जी हाँ फ्रेंड, फेसबुक के लिए फ़ोटो बनाना चाहते हैं या थंबनेल के लिए फ़ोटो बनाना चाहते हैं? अगर आप हैप्पी holi ka photo बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, ज़रा सा भी आगे करने या मतलब स्किप करने का कोशिश न करें। हम आपको एक एक डिटेल बताएंगे और आपको समझाएंगे कि हैप्पी holi ka photo kaise बनाया जाता है। लेकिन फ्रेंड, हम आपसे करेंगे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को एक लाइक और Subscribe ज़रूर करें। चलिए दोस्तों देखते हैं कि कैसे हैप्पी holi ka photo बनाएंगे। फ्रेंड, हैप्पी holi ka photo बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा। जी हाँ फ्रेंड, उस एप्लीकेशन का नाम जो है पिक्सल लैब है। इस एप्लीकेशन का नाम पिक्सल लैब है। आप आसानी से इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकेंगे। दोस्तों इस पिक्सल लैब पर हम, हम करते हैं क्लिक और कर लेते हैं ओपन। जी हाँ फ्रेंड, हम इसको क्लोज कर देते हैं और फिर से इसको ओपन करते हैं। यहाँ से आपको इस प्रकार का कुछ इंटरफेस मिलेगा, लेकिन आपको यहाँ पर कुछ भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों यहाँ पर न्यू टेक्स्ट है, पहले हम यहाँ से इसको डिलीट के बटन पर क्लिक करके इस न्यू के बटन को डिलीट कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद हम इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद इमेज साइज को पहले सिलेक्ट करेंगे, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। इमेज साइज को सिलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पर आपको यहाँ पर कस्टम का ऑप्शन दिख रहा है, जो कि यहाँ पर साइज देख रहे हैं बारह सौ अस्सी बारह सौ अस्सी है, लेकिन हम नहीं ये नहीं करेंगे। अगर आपको फेसबुक के लिए अच्छा फ़ोटो बनाना है तो यूट्यूब का थंबनेल टाइप का एक फ़ोटो होता है, आप उसी को सिलेक्ट करें। जी हाँ, और यहाँ से ओके का बटन जो है प्रेस कर दें, जो कि आपको सामने दिख रहा है, यानी कि बारह सौ अस्सी इंटू सेवन ट्वेंटी में ये यूट्यूब का थंबनेल बनता है। अब हम इसको, इसको ओके कर देंगे और जो स्क्रीन है कुछ इस प्रकार का सामने आ जाएगा। इतना करने के बाद फ्रेंड, अगर आप holi ka photo डिजाइन करना चाहते हैं तो सीधी सी बात है कि आपका बैकग्राउंड में होली का बैकग्राउंड होना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इस प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर से फ्रॉम गैलरी चूज करेंगे। गैलरी पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का, मतलब मेरा ये गैलरी खुला हुआ है, लेकिन आपको गूगल से इस प्रकार से फ़ोटो डाउनलोड कर लेना है। फ्रेंड, अब हम यहाँ से क्या करेंगे कि हम अपना बैकग्राउंड पहले चूज करेंगे। हमने अपने बैकग्राउंड को ये इस वाले अब फ़ोटो को सिलेक्ट कर रहे हैं, जो कि आपको सामने दिखाई दे रहा है। आप आसानी से holi ka photo गूगल से डाउनलोड कर लेंगे। इसके बाद यहाँ से ओके का बटन पर क्लिक कर देंगे, जो कि सही है। सॉरी, हम आपको दिखाने का कोशिश करना है। यहाँ पर जो सही का बटन है इस पर क्लिक कर देंगे।
यहाँ से अब क्या करना है कि फ़ोटो को यहाँ से करके स्क्रॉल कर लेना है और स्क्रॉल करने के बाद इसको फिक्स कर लेना है। दोस्तों यहाँ से इतना करने के बाद सबसे पहले हम इसको लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद हम आगे की ओर बढ़ेंगे। दोस्तों होली का बैकग्राउंड फ़ोटो बनाने के लिए आपका खुद का पीएनजी होना ज़रूरी है। जी हाँ फ्रेंड, अगर आप पीएनजी सीखना चाहते हैं तो हमें कमेंट में करके बताएं कि हम अपने फ़ोटो का या कोई भी फ़ोटो का पीएनजी कैसे बनाएं। दोस्तों यहाँ इतना करने के बाद हम फिर से यहाँ से प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और अपना फ़ोटो का एक पीएनजी लेंगे। फिर से फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे और यहाँ से इतना करने के बाद फ्रेंड हम नीचे आएंगे और नीचे देखेंगे कि कौन सा फ़ोटो लें। फ्रेंड मेरे पास तो फ़ोटो है नहीं, पहले का ही थंबनेल फ़ोटो यूज करेंगे हम। हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। इस फोटो को सिलेक्ट करने के बाद ओके कर देंगे और यहाँ से फिर से इसके साइज को पकड़ के हम इसको इस प्रकार से आसानी से स्क्रीन पर फिंगर करके ओके कर लेंगे और इसको इस प्रकार से शेप में मिला लेंगे, जैसा कि आपने मेरा थंबनेल में देखा है। यहाँ इतना करने के बाद फ्रेंड हम फिर से इसको यहाँ से लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद अब हम आगे की ओर चलेंगे। सबसे पहले हमने इस फोटो दूसरे चीज़ के लिए बनाया था, लेकिन हम इसको यूज करेंगे holi ka photo बनाने के लिए कि holi ka photo या थंबनेल कैसे बनाएं। फ्रेंड इसके बाद हम फिर से यहाँ से प्लस वाला आइकन पर क्लिक करेंगे और प्लस वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड फिर से फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। अब हमने उस प्रकार से हाथ किया हुआ है तो उसके लिए कुछ रखना ज़रूरी है, इसलिए हमने इस वाले पीएनजी को सिलेक्ट किया है। इस वाले पीएनजी को सिलेक्ट करने के बाद हम इसको यहाँ से फिर से ओके कर देंगे और ओके करने के बाद हम इसको थोड़ा सा, ये बहुत बड़ा हो गया इसलिए हम इसको छोटा करेंगे। छोटा करने के बाद फ्रेंड हम सोचेंगे कि ये मेरे किसी प्रकार से हाथ पर मतलब सेटिंग हो जाए, हम इसको इस प्रकार से बैठाएंगे, जैसा कि आपने सामने देख रहा है कि दे, देख रहे होंगे कि ये बखूबी बैठ गया है। यहाँ से अब हम इसको लॉक कर लेंगे और लॉक करने के बाद फिर आगे की ओर चलेंगे। फ्रेंड हमने अपने हाथ में रंग होली का कलर को फिट कर लिया। अब हम क्या करेंगे कि अब हम इसको, जैसे कि इधर ये जो सामने स्क्रीन दिखाई दे रहा है, इधर कुछ लिखना भी है तो इसमें तो हैप्पी होली ही लिखा जाएगा। फ्रेंड हम उसके लिए क्या किए हैं कि हमने हैप्पी होली का भी पीएनजी तैयार कर लिया है और हम आपको दिखाने का कोशिश करेंगे कि मेरा हैप्पी होली का पीएनजी जो है पिक्सल लैब में ही है, जो कि हैप्पी और होली है। हमने हिंदी में लिखा है, आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। अब हम यहाँ से क्या करेंगे कि इसको थोड़ा सा छोटा करेंगे और यहीं पर इसको हम फिट कर देंगे। यहाँ से फिर से हम इसको लॉक करेंगे और हम आपको बारी बारी से स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं ताकि आप आसानी से समझ जाएं। फिर इसको लॉक करने के बाद फ्रेंड फिर से हम आगे की प्रोसेस करेंगे और फिर इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद फिर से फ्रॉम गैलरी और यहाँ आने के बाद फ्रेंड फिर से हम देखेंगे कि कोई सा अच्छा फ़ोटो फिर से ले लें। तो फिर से हम पिक्सल लैब के फोल्डर में जाएंगे और हैप्पी लिखे हैं, उसके बाद होली के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से फिर इसको ओके कर लेंगे। यहाँ से ओके करने के बाद थोड़ा सा हम इसको छोटा करेंगे और कुछ इस प्रकार से मिलाएंगे।
ताकि ये अच्छा नज़र आए। फ्रेंड, इतना होने के बाद फिर से हम इसको लॉक कर देंगे इस आइकन को, और ये हो जाने के बाद अब मेरा ये फ़ोटो जो है बहुत ही शानदार दिख रहा है। लेकिन अगर आप इसके बाद भी जैसे कि हैप्पी होली 2021 लिखना चाहते हैं तो आप टेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। टेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ से हम इसको हटा देंगे और 2021 यानी कि 2021 साल चल रहा है होली का, और हम यहाँ से इसको ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से हम इसको स्क्रॉल करेंगे और जो ये साइज़ आपको दिख रहा है यहाँ से हम इस साइज़ पर क्लिक करके और टेक्स्ट का जो 2021 का साइज़ है उसको बड़ा कर लेंगे। फिर हम यहाँ से इसको पकड़ के नीचे करेंगे और नीचे करने के बाद सबसे पहले फ्रेंड क्या करेंगे कि हम फॉन्ट को खोजेंगे, जैसा कि आपके ये आपको सामने ये दिख रहा है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड हम क्या करेंगे कि एक फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेंगे, कोई भी फॉन्ट, और आप देख रहे हैं कि हैप्पी होली 2021 आ गया। अब हम इसके लिए कलर का ऑप्शन चूज करेंगे जो कि आपको सामने दिख रहा है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड कोई सा हम कलर ले लेंगे, तो होली है तो एक लाल कलर ही अच्छा होगा, सॉरी लाल तो उसमें मैच कर जा रहा है इसलिए हम लाइट कलर को लेंगे। 2021 सही है। और यहाँ से हम इसको एक स्ट्रोक दे देंगे जैसा कि आपको सामने दिख रहा है। यहाँ से हम ब्लैक कलर का स्ट्रोक दे देते हैं और ये देखिए ये मेरा बन गया हैप्पी होली 2021 का फ़ोटो। हमने कितना आसानी से इसको बनाया और भी आप इसको अच्छे से बना सकते हैं ताकि आपका फ़ोटो और अच्छा लगे, जैसे कि हम अपना पुराना ही फ़ोटो पर इसको क्लिक किए हैं। अब बात आ गया कि हमने तो बना दिया लेकिन मेरे शर्ट वर्ट पर कुछ भी कलर नहीं है, तो इसके लिए फ्रेंड हम दूसरा पीएनजी का यूज करेंगे। फिर से फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और फॉग पीएनजी देखेंगे कि कौन सा है। तो यहाँ से हम एक फॉग पीएनजी को सिलेक्ट करेंगे जो कि आपको ये सामने दिख रहा है। यहाँ से हम फिर से इसको ओके कर देंगे और यहाँ से इतना करने के बाद फ्रेंड हम इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। पहले छोटा कर लेने के बाद थोड़ा सा इसको इस प्रकार से स्क्रॉल करेंगे और ऐसा फिट करेंगे कि ये ताकि ये अच्छा लगे। फिर से हम इसको फिट कर लिए, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा लाइनिंग टाइप का दिख रहा है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा और नीचे जाते हैं और यहाँ से देखते हैं। अब ये मैच कर गया। अब ये लग रहा है कि मेरा फ़ोटो सही है, मतलब मेरा शर्ट पर भी कलर आ गया। और भी आप कलर डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। उसके लिए आपको पीएनजी की ज़रूरत पड़ेगा। पीएनजी जो है आपको गूगल से मिल जाएगा, आप वहाँ से आसानी से पीएनजी फॉर्मेट डाउनलोड कर लेंगे। वहाँ से डाउनलोड करने के बाद फ्रेंड और कुछ करना नहीं रहता है, बस पीएनजी फाइल की ज़रूरत पड़ती है। और सॉरी ये थोड़ा सा यहाँ से दूसरे टाइप का लाइनिंग टाइप का लग रहा था, इसलिए हमने इसको थोड़ा नीचे रखा। और आप देख सकते हैं कि मेरा बहुत ही अच्छा फ़ोटो बनकर तैयार हो गया दोस्तों। लेकिन हम एक रिक्वेस्ट भी आपसे करेंगे कि अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को यहाँ से इस रेड वाले बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें।
और हम आपको Subscribe कर लें और बेल आइकन भी ऑन कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो बताएं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों अगर आपको ये फ़ोटो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।